हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic B A B S C third year real analysis exercise 2.2। Exercise 2.2 के अंदर हम क्वेश्चन नंबर 2 तक कंप्लीट कर चुके हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की। तो क्वेश्चन नंबर 3 क्या कहता है? Examine the convergence of the following integrals. First part हमारे पास integration 0 to 1 x raise to power p log x upon 1 plus x का होल स्क्वायर डी एक्स, और second part integration 0 to 1 x की power m minus one into e raise to power minus x d x, ये हमारे पास है। तो इसको हम वन बाई वन सोल्व करते हैं। तो फर्स्ट पार्ट हमारे पास 0 टू 1 एक्स की power p log x upon 1 plus x का होल स्क्वायर डी एक्स। जैसे कि हमें पता है कि हम क्या पढ़ रहे हैं, इम्प्रॉपर इंटीग्रल, ठीक है। इम्प्रॉपर इंटीग्रल के अंदर हमारे पास इंटीग्रल चेक करते हैं क्या बनता है हमारे पास। अगर जीरो पुट करता हूँ यहाँ पे मैं एक्स के प्लेस पे तो ये बनेगा जीरो, यहाँ पुट करता हूँ तो मेरे पास क्या बन जाएगा, नॉट डिफाइंड, ठीक है जी। लॉग जीरो क्या होता है, नॉट डिफाइंड होता है, ठीक है। तो हेयर जीरो इज द, अब देखो वन पुट करेंगे, वन यहाँ पुट करते हैं तो मेरे पास क्या बनता है, टू, यानी एक फाइनाइट नंबर बनता है, टू का स्क्वायर फोर। यहाँ पुट करेंगे फाइनाइट नंबर आएगा, यहाँ पुट करेंगे जीरो आएगा, लॉग वन जीरो हो जाएगा, तो फाइनाइट नंबर है, ठीक है जी। तो इनफाइनाइट कौन सा बनाएगा, only zero. Here zero is the only point of infinite discontinuity. लेकिन इनफाइनाइट डिसकंटिन्यूटी कब होगा ये, अब मेन चीज कहां पे आ गई, इस पी पे, ठीक है। जो ये पी मेरे पास है, ये पी क्या हो, पी इक्वल टू जीरो हो या पी ग्रेटर देन जीरो हो या पी लेस देन जीरो हो, ठीक है जी। अब बात करेंगे इस पर, ठीक है। Zero is the only point of infinite discontinuity कब, इफ जो पी है मेरे पास वो क्या हो, उसकी बात करते हैं। देखो अगर पी मेरे पास यहां से कोई पॉजिटिव नंबर है, ग्रेटर देन जीरो है, अगर पी मेरे पास ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है, तो limit x tends to zero x raise to power p और लॉग एक्स, ये वैल्यू मेरे पास क्या हो जाती है, जीरो के इक्वल हो जाती है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं यहाँ से जो p ग्रेटर देन जीरो है उस पर ये वैल्यू जीरो के इक्वल है, मतलब कैसा इंटीग्रल बना हमारे पास, ये प्रॉपर इंटीग्रल, और प्रॉपर इंटीग्रल क्या होते हैं, ऑलवेज convergent, ठीक है जी। तो यहाँ से इनफाइनाइट डिसकंटिन्यूटी का पॉइंट p ग्रेटर देन जीरो पे नहीं आएगा, ठीक है। इसके अलावा जो बच गया हमारे पास उस पे आएगा। कब, अगर p इक्वल टू मेरे पास क्या हो जाए जीरो, अगर p इक्वल टू जीरो हो गया तो यहाँ से क्या बनेगा, x के पावर जीरो वन बनेगा, ठीक है जी। इसका काम खत्म। अब मेरे पास क्या बनता है, ये लॉग जीरो नॉट डिफाइंड, ठीक है। अगर p मेरे पास लेस देन जीरो हो जाता है, ठीक है, p क्या होता है नेगेटिव, p नेगेटिव हो जाएगा तो मेरे पास क्या बन जाएगा, लॉग x और x के पावर माइनस पी। अगर नेगेटिव होता है तो, नेगेटिव होता है तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ अपॉन में x की पावर p पॉजिटिव बन जाएगा इंटू वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर। अब पुट कर लो यहाँ पे जीरो, log zero not defined, या यहाँ जीरो पुट करो तो भी मेरे पास क्या आएगा, नॉट डिफाइंड आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे p लेस देन जीरो पे और p इक्वल टू जीरो पे फंक्शन क्या शो करता है, पॉइंट ऑफ इनफाइनाइट डिसकंटिन्यूटी, ठीक है जी। तो लिखते हैं यहाँ से discontinuity if p less than is equal to zero and integral is proper for p greater than 0 and hence convergent for p greater than 0। P greater than 0 के लिए ये क्या करता है, कन्वर्ज करता है, ठीक है जी। इतनी बात हमारे पास हो गई है। अब हमारा जो डिस्कशन चलेगा वो मेनली किस पे चलेगा, p less than is equal to 0 पे चलेगा, ठीक है। हियर या let f of x is equal to x की power p log x upon 1 plus x का whole square is negative for x belongs to 0 to 1, ठीक है जी। इसके बीच में जो ये फंक्शन है ये कैसा है, नेगेटिव है, ठीक है। अगर मैं यहाँ से 0 वन बाई टू के बीच में कोई वैल्यू उठाऊँ, मान लीजिए मैंने वन बाई टू ले लिया, वन बाई टू जो यहाँ पुट करते हैं log वन बाई टू, वो वैल्यू क्या आती है, नेगेटिव आती है, ठीक है। कैसे आती है नेगेटिव, log वन बाई टू है, इसको लिख सकते हैं log 1 माइनस के log 2, ये वैल्यू होती है 0 माइनस के log 2, ये वैल्यू कैसे आई मेरे पास, नेगेटिव, ठीक है जी। तो मेरे पास जो एफ ऑफ एक्स है वो कैसे हो जाएगा, नेगेटिव। अब नेगेटिव हो जाएगा तो हमें क्या चाहिए इंटीग्रल के लिए, फंक्शन शुड बी पॉजिटिव, ठीक है जी। तो हम इसको क्या करेंगे, पॉजिटिव बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, एक माइनस पहले से ये नेगेटिव है, एक मल्टीप्लाई हम कर देंगे तो क्या बन जाएगा, ये पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है। Now we replace f by minus f, तो therefore minus f of x is equal to minus x raise to power p log x upon 1 plus x का होल स्क्वायर, ठीक है। ये मेरे पास बन गया एफ ऑफ एक्स। अब एफ ऑफ एक्स आ गया है, हमें इसको चेक करने इसके कन्वर्जेंस को, किस पे, p less than equal to 0 पे, ठीक है जी। तो ये पॉइंट ऑफ इनफाइनाइट डिसकंटिन्यूटी किस पे आया है, 0 पे आया है, तो लिमिट हम 0 लेंगे, तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, एक एफ ऑफ एक्स और दूसरा जी ऑफ एक्स, ठीक है, ताकि हम इसका कंपेयर कर सकें। तो अब जी ऑफ एक्स चूज कैसे करेंगे, मेन प्रॉब्लम भी आ गई, ठीक है। Let G of x is equal to one upon, ये क्या है मेरे पास, जीरो। अब जीरो है तो मैंने आपको दो फॉर्मूले बताए थे, एक तो मेरे पास था x माइनस ए की पावर एन और दूसरा मेरे पास था b माइनस एक्स की पावर एन, ठीक है। ये मेरे पास अपर लिमिट थी, ये मेरे पास लोअर लिमिट थी। तो मैं यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, one upon x minus zero, क्योंकि ए की वैल्यू मेरे पास क्या जीरो, इसकी पावर को मान लेता हूँ लैम्डा, कोई भी पावर ले ली मैंने यहाँ से, ठीक है। अब x माइनस जीरो है तो क्या मैं इसको ऐसे लिख दूँ, x की पावर लैम्डा, ठीक है जी, where zero less than lambda less than one, जो लैम्डा है वो पॉजिटिव क्वांटिटी है, ठीक है, बट वन से छोटा है, ठीक है जी, क्या है, पॉजिटिव क्वांटिटी है बट वन से छोटा है, ठीक है जी। ये मेरे पास हो गया, we have now we have limit x tends to zero positive minus f of x upon g of x, ठीक है जी। इसको चेक करते हैं हमारे पास क्या बनता है। तो ये बनेगा हमारे पास limit x tends to zero positive minus f of x के लिए मेरे पास क्या है, माइनस एक्स की power p log x upon one plus x का होल स्क्वायर अपॉन में जी ऑफ एक्स आएगा, that is one by x की पावर लैम्डा आएगा, वो यहाँ पे आएगा वन अपॉन एक्स की पावर लैम्डा, ये ऊपर चला जाएगा मेरे पास, ठीक है। तो ये क्या बना मेरे पास, limit x tends to zero positive minus x की power p plus lambda log x upon one plus x का स्क्वायर, और ये मेरे पास जीरो के इक्वल हो जाएगा। कब, ये वैल्यू जीरो के इक्वल हो जाएगी। मैंने भी कुछ टाइम पहले आपको फॉर्मूला बताया था, ठीक है, जब इस पे चेक कर रहे थे p ग्रेटर देन जीरो पे, तो फॉर्मूला क्या कहता है, जो ये पावर x की ये कैसे होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए, ठीक है। ये जीरो कब होगा, इफ एंड ओनली इफ जो p प्लस लैम्डा है वो मेरे पास क्या होना चाहिए जी, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। अब p plus lambda greater than zero है, इट मीन्स जो लैम्डा होगा वो मेरे पास क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन माइनस पी हो जाएगा। हाँ जी, यहाँ से लैम्डा क्या आएगा मेरे पास, ग्रेटर देन माइनस वन, ठीक है, इफ एंड ओनली इफ। अब lambda greater than minus one है, बट हम लेके क्या चले हैं, जो लैम्डा है वो तो वन से छोटा है, जीरो से बड़ा है, ठीक है जी। तो ये हमारे पास क्या है, वन से छोटा होगा, तो minus p less than lambda less than one, हम इसको कैसे लिख सकते हैं, हाँ जी, minus p less than lambda less than one, ठीक है, इतना काम हमारे पास हो गया। तो यहाँ से जो पी की वैल्यू निकालेंगे, अब जो माइनस पी है वो वन से छोटा है, ठीक है, तो इफ़ एंड ओनली इफ़ यहाँ से हम कह सकते हैं जो p होगा वो ग्रेटर देन माइनस वन हो जाएगा। हाँ जी, हो जाएगा। क्या? देखो माइनस जो लैम्डा है वो माइनस पी से बड़ा है, ठीक है, और लैम्डा वन से छोटा है, तो माइनस वन भी क्या होगा, वन से छोटा होगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब माइनस पी है जो वो वन से छोटा हो गया हमारे पास, ठीक है, और लैम्डा वन से छोटा है, तो माइनस पी और वन इसको कंपेयर करेंगे तो मैं इसे लिख दूँ minus p less than one. अब माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो इनइक्वालिटी है वो चेंज हो जाएगी और ये बन जाएगा p greater than minus one, right. इसलिए मैंने इसको यहाँ पे ऐसे लिख दिया, ठीक है जी। ये मेरे पास जीरो के इक्वल हो गया। देयरफॉर इंटीग्रल हमारे पास zero to one minus f d x and zero to one g d x behave alike, या मैं ये लिख दूँ यहाँ पे कन्वर्जेस और डाइवर्जेस टुगेदर, ठीक है जी। ये दोनों का बिहेवियर कैसे होगा, सेम होगा। अब बात करते हैं जी ऑफ एक्स की, ठीक है। मैं इसको रेज कर देता हूँ यहाँ से, बट मेरे पास जो जी ऑफ एक्स है zero to one g d x is equal to zero to one one by x की power lambda d x is क्या हो जाएगा, ये convergent. क्यों? बिकॉज जो लैम्डा है वो हम क्या लेके चले यहाँ पे, लेस देन वन, लैम्डा के लिए लेस देन वन है और पॉजिटिव है, तो ये मेरे पास क्या हो गया, कन्वर्ज हो गया। This implies minus f d x is also convergent. क्यों? क्योंकि दोनों का बिहेवियर कैसा है, सेम है। अगर एक कन्वर्ज करेगा तो दूसरा भी करेगा, एक डाइवर्ज करेगा तो दूसरा भी करेगा, ठीक है जी। तो ये भी मेरे पास क्या कर गया, कन्वर्ज कर गया। कब? इफ एंड ओनली इफ जो मेरे पास जो p की वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए जी, ग्रेटर देन माइनस वन होनी चाहिए। तो ये हमारे पास इंटीग्रल कन्वर्ज कर जाएगा, ठीक है। जल्दी से नोट कर दीजिए। बात करते हैं सेकंड पार्ट की। अब सेकंड पार्ट हमारे पास zero to one x raise to power m minus one e raise to power minus x d x, ठीक है जी। अब यहाँ पे अगर मैं x के प्लेस पे वन पुट करता हूँ तो ये वैल्यू पोस्ट कोई फाइनाइट नंबर होगा, ठीक है। यहाँ वन पुट करता हूँ ये वैल्यू जीरो होगी नहीं, ठीक है। ये वैल्यू मेरे पास क्या बन जाएगी, कोई फाइनाइट नंबर आएगा ये भी, ठीक है जी। तो वन पे तो मेरे पास क्या ये प्रॉपर इंटीग्रल है, ठीक है। बट जो जीरो है उस जीरो पे क्या शो करता है ये इम्प्रॉपर इंटीग्रल। कैसे?
e की पावर माइनस एक्स है, इसको हम नीचे लेके आऊँ, ठीक है, तो मेरे पास क्या बनेगा, x की power m minus one upon e की पावर x, ठीक है जी। इंटीग्रल कुछ मेरे पास इस टाइप से बन गया, ये लिख सकते हैं इसको हम ऐसा। अब देखो यहाँ पे जीरो पुट करता हूँ, ए की पावर जीरो मेरे पास क्या बनता है, वन बनता है, ठीक है जी, और ये मेरे पास x है, तो नीचे जीरो है यानी वन है, ऊपर कोई नंबर होगा मेरे पास फाइनाइट नंबर ही आएगा, तो ये नंबर क्या बन जाएगा, फाइनाइट बन जाएगा। अब इसका डिस्कस कैसे करेंगे, इसके लिए बात करेंगे हम m पर कि ये m क्या हो, ठीक है। देखो वन पुट किया तो मेरे पास प्रॉपर इंटीग्रल बनता है, अब जीरो पुट करते हैं तो भी प्रॉपर इंटीग्रल बनता है, लेकिन हम पढ़ क्या रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं इम्प्रॉपर इंटीग्रल, ठीक है जी। इम्प्रॉपर इंटीग्रल है तो यहाँ पे एक पॉइंट पे मेरे पास क्या होगा, इनफाइनाइट डिसकंटिन्यूटी को शो करेगा, ठीक है। अब वो शो कैसे करेगा उसके लिए बात करेंगे m पे। अगर मेरे पास जो ये m है, ये m मान लेता हूँ मैं ग्रेटर देन वन है, ठीक है जी, m क्या है, वन से बड़ा है, वन से बड़ा है मान लेते थोड़ी देर के लिए, m की वैल्यू मैं थ्री मान लेता हूँ, ठीक है, m की वैल्यू क्या मान लेता हूँ, थ्री मान लेता हूँ। अब की वैल्यू थ्री हो जाएगी तो ये वैल्यू मेरे पास क्या बन जाएगी, x की पावर टू अपॉन ए की पावर x, ठीक है जी। और ये वैल्यू मेरे पास क्या जाएगी, ये जाएगी जी जीरो को, ठीक है, ये वैल्यू क्या जाएगी, जीरो को जाएगी, किसके हेल्प से, एल हॉस्पिटल रूल के हेल्प से आप कर सकते हो वहाँ से, ठीक है, राइट। या वैसे सिंपल भी हो जाएगा ये, x जीरो पुट करेंगे जीरो अपॉन में ए की power one, zero upon finite number zero आएगा, ठीक है। अगर m मेरे पास इक्वल टू वन हो जाता है तो ठीक है, तो केस बनते हैं, ध्यान, ध्यान से देखो यहाँ से, फिर मैं इसको लिखूंगा, ठीक है। M is equal to one है, m is equal to one हो जाएगा तो यहाँ पे one minus one zero, x के पावर जीरो वन और वन अपॉन ए की पावर x, ए की पावर जीरो वन होता है तो वन अपॉन वन, ये नंबर मेरे पास क्या आएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। किस पे, m is equal to one पे। देखो m ग्रेटर देन वन पे चेक कर लिया हमने, जीरो आता है, m इक्वल टू वन पे हमारे पास क्या आता है, वन के इक्वल आता है, ठीक है। अब बात करते हैं अगर m मेरे पास क्या हो जाए, लेस देन वन हो जाए, ठीक है जी, m मेरे पास क्या हो जाए, लेस देन वन हो जाए, लेस देन वन हो जाए तो ये वैल्यू मैं सपोज को थोड़ी देर के लिए जीरो भी ले सकता हूँ, ठीक है, मेरी मर्जी है। मैं m is equal to five भी ले सकता हूँ, m is equal to three भी ले सकता हूँ, थ्री नहीं sorry minus three minus five, क्योंकि लेस देन वन चाहिए मुझे। तो मान लीजिए m की वैल्यू माइनस थ्री लेता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा मेरे पास minus three minus one minus के फोर अपॉन ए की पावर एक्स। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, एक्स की पावर फोर ए की पावर एक्स। अब यहाँ पे जीरो पुट करो, इससे तो जीरो बनेगा नहीं, बट यहाँ पे जीरो पुट करेंगे तो ये मेरे पास जीरो बन जाएगा, और वन अपॉन जीरो क्या होता है जी, नॉट डिफाइंड, ठीक है। तो समझ आया यहाँ पे जो जीरो है वो क्या है, point of infinite discontinuity, but कब, जब मेरे पास m क्या हो जी, लेस देन वन हो, ठीक है, क्या हो m लेस देन वन हो। तो लिखते हैं इसी को, अब अपना स्टार्ट करते हैं।
Let f of x is equal to x raise to power m minus one e raise to power minus x, ठीक है। एंड या here, here 0 is the only point of infinite discontinuity for m less than 1 के लिए, ठीक है। बिकॉज जो लिमिट है मेरे पास x tends to 0 positive f of x, वो मेरे पास क्या आती है जी, देखो m ग्रेटर देन 1 लिया तो मेरे पास वैल्यू क्या आई, 0 के इक्वल आ गई, 0 इफ m ग्रेटर देन 1, और m इक्वल टू 1 लिया तो मेरे पास वैल्यू क्या आती है, m इक्वल टू 1 पे 1 आती है, 1 if m is equal to 1, ठीक है जी, ओके। M इक्वल टू 1 पे वैल्यू हमारे पास 1 के इक्वल आई थी, 1 अपॉन ए की पावर 0, ए की पावर 0 1, ठीक है। और इन्फिनिटी आती है इफ एम क्या हो मेरे पास लेस देन 1 हो, ठीक है जी। We can say that f of x is proper integral for m greater than is equal to 1 के लिए एंड hence convergent। तो मेरे पास क्या बन जाएगा, convergent बन जाएगा। Let we discuss at 4 किसके लिए, m less than 1 के लिए। Now we discuss for m less than 1. M less than 1 के लिए डिस्कस करेंगे तो मेरे पास जो f of x है वो मेरे पास क्या है, x की power m minus 1 into e raise to power minus x, ठीक है जी, ये मेरे पास है। तो अब मुझे चूज करना है जी एक्स, ठीक है। लेट जी एक्स, जी एक्स कैसे चूज करूँ मैं, मुझे प्रॉब्लम किस पॉइंट से हुई है, प्रॉब्लम मुझे इस एक्स की वजह से हुई है। देखो प्रॉब्लम मुझे इस एक्स की वजह से हुई है, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिख दूं नीचे थोड़ी देर के लिए, देखो e की power minus x upon x की पावर माइनस एम माइनस वन लिख सकता हूँ इसको मैं, नीचे जाएगा तो नेगेटिव बन जाएगा, ये नेगेटिव बन गया, इस फैक्टर की वजह से मुझे प्रॉब्लम है, तो इस फैक्टर को मुझे हटाना है, तो मैं क्या करूँ, जी ऑफ एक्स चूज कर लूँ इसी को, माइनस एम माइनस वन, ठीक है जी, ये मैंने चूज कर दिया, आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। Now limit x tends to 0 positive f of x upon g of x, और मैंने यहाँ पे एक पॉइंट नहीं लिखा, वो भी लिख देते हैं। जो एफ ऑफ एक्स है वो कैसा है, पॉजिटिव है, ठीक है जी, for m less than equal to 1 के लिए, and f of x is positive for x belongs to 0 to 1। जो हमारे पास इंटीग्रल दे रखा है 0 टू 1, उसमें क्या है वैल्यू, पॉजिटिव वैल्यू है, ठीक है। पॉजिटिव है तभी तो हम डिफाइन कर पा रहे हैं इसको, आगे सोल्व कर पा रहे हैं, ठीक है। तो जी ऑफ एक्स मेरे पास से हो गया limit x tends to 0 f x upon g of x. तो यहाँ से क्या बन जाएगा, limit x tends to 0 positive f of x के लिए मेरे पास ये है एक्स की पावर एम माइनस वन ए की पावर माइनस एक्स, एक्स की पावर एम माइनस वन और ए की power minus x upon g of x के लिए मेरे पास ये है वन अपॉन है जी एक्स वैल्यू, ठीक है, वन अपॉन है तो ये वैल्यू ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी तो मेरे पास क्या हो जाएगा एक्स की power minus m minus one, ठीक है जी, ये मेरे पास आ गया। अब देखो ये पावर एम माइनस वन है, ये पावर माइनस के माइनस वन है, तो यहाँ से तो वैल्यू एक्स की पावर जीरो वन बनेगा, ये वन बन गया तो यहाँ पुट करते हैं ए की पावर जीरो, तो ये वैल्यू मेरे पास क्या बन जाएगी, ये भी मेरे पास बनेगी जी वन के इक्वल, ठीक है, that is not equal to infinity, ठीक है। ये मेरे पास वन के इक्वल आ गया, फाइनाइट नंबर आ गया, ठीक है, फाइनाइट नंबर आ गया है तो therefore integral zero to one f d x and integral zero to one g d x converge और डाइवर्ज टुगेदर। तो ये दोनों के दोनों एक साथ कन्वर्ज करेंगे, एक साथ डाइवर्ज करेंगे, ठीक है। अब बात करेंगे इसकी जी ऑफ एक्स की, जी ऑफ एक्स कन्वर्ज करता है या डाइवर्ज करता है, ठीक है जी। बट चलो मैं इसको अब लिख लो एक बार, but integral zero to one g d x is equal to zero to one g की वैल्यू है वन ओवर एक्स की power minus m minus one d x is convergent if, ये कन्वर्ज कब करेगी, अगर मेरे पास जो ये वैल्यू है माइनस एम माइनस वन, ये वैल्यू क्या होनी चाहिए जी, लेस देन वन होनी चाहिए, ठीक है, क्या होनी चाहिए, लेस देन वन होनी चाहिए, ठीक है, लेस देन वन होनी चाहिए। तो यहाँ से नेगेटिव है तो मैं मल्टीप्लाई करूँ बोथ साइड नेगेटिव की, तो क्या हो जाएगा मेरे पास ये बन जाएगा, ठीक है जी। अगर ये बन गया है तो यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, एम ग्रेटर देन जीरो के लिए, ठीक है। जी ऑफ एक्स मेरे पास ये आ जाएगा, ठीक है, this implies zero to one f d x is convergent if m क्या हो, ग्रेटर देन जीरो। जब एम की वैल्यू मेरे पास ग्रेटर देन जीरो होगी तो ये इंटीग्रल क्या कर जाएगा जी, कन्वर्ज कर जाएगा, ठीक है। जल्दी से नोट कीजिए, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
उसके बाद हमारे पास question number 4, show that 0 से पाई बाई 2 साइन की power p minus one x cos की पावर क्या minus one x d x exist if and only if p greater than 0 and क्या हो ग्रेटर देन 0। अब हमें यहाँ पे क्या दिखानी है, इसकी एग्जिस्टेंस दिखानी है, ठीक है जी, कि ये हमारे पास एग्जिस्ट कब करता है, जब मेरे पास p क्या हो ग्रेटर देन 0 हो और क्या हो मेरे पास क्या हो ग्रेटर देन 0 हो। हमें ये चीज़ शो करनी है, ठीक है जी। करते हैं शो इसके लिए। तो इसके लिए मैं एक इंटीग्रल चूज करता हूँ। We know that integral 0 to 1 x की पावर m माइनस 1 और 1 माइनस एक्स की power n minus 1 d x. आपको इंटीग्रल देख करके याद आ रहा होगा ये इंटीग्रल कौन सा है, ठीक है। सोचो बीटा गामा, तो मेरे पास x की power m minus 1 into 1 minus x की power n minus 1 d x is convergent if and only if जो m है ग्रेटर देन 0 होना चाहिए, जो n है वो भी क्या होना चाहिए ग्रेटर देन 0 होना चाहिए, ठीक है जी। X की power m minus 1 into 1 minus x की power n minus 1 dx is convergent if and only if m greater than 0 n greater than 0। अब आप सोच रहे होंगे सर इससे इसका क्या कनेक्शन, अभी थोड़ा सा आगे चलो, कनेक्शन क्या आपको सब कुछ समझ आ जाएगा, इसके साथ क्या कनेक्शन है इसका, ठीक है। देखो अब let i is equal to 0 to 1 x की power m minus 1 1 minus x की power n minus 1 d x. अब देखो ध्यान से, ये साइन है, ये मेरे पास कुछ x टाइप दिख रहा है, तो यहाँ पे क्या करूँ, put x is equal to sine square theta. समझ आ गया अब क्या कनेक्शन है। So that d x is equal to 2 sine theta cos theta d theta, ठीक है। X के लिए मैंने ये पुट कर दिया तो डी एक्स मेरे पास ही आ गया, डेरिवेटिव करेंगे तो, राइट। इसके बाद लिमिट चेक करेंगे इसकी, When x is equal to zero तो theta is equal to x के लिए जीरो होगी तो जीरो साइन पे जीरो, ठीक है जी। X is equal to one है तो थीटा इज इक्वल टू मेरे पास क्या हो जाएगा, x is equal to one है तो theta is equal to sine theta पे वैल्यू, साइन थीटा वन कब होता है, पाई बाई टू पे, ठीक है जी। तो मेरे पास क्या जाएगा यहाँ से पाई बाई टू, ठीक है। ऑड मल्टीपल पे होता है पाई बाई टू के, बट हमारे पास यहाँ पे क्या पाई बाई टू है, तो हम यहाँ पे क्या लेके चलेंगे पाई बाई टू, ठीक है। तो मेरे पास ये आ गया, तो देयरफॉर जो आई है वो मेरे पास क्या बन जाएगा, जीरो से पाई बाई टू, ठीक है जी। एक्स के प्लेस पे साइन स्क्वायर थीटा, साइन स्क्वायर थीटा उसकी पावर एम माइनस वन, ठीक है। और यहाँ पे वन माइनस एक्स के प्लेस पे sine square theta power n minus one, ठीक है। जो डी एक्स है उसके प्लेस पे क्या है, two time sine theta cos theta और डी थीटा, ठीक है जी। ये मेरे पास आ गया, ओके। इसके बाद i is equal to जो टू है इसको बाहर निकाल देते हैं, जीरो से पाई बाई टू। अब साइन स्क्वायर थीटा है, पावर एम माइनस वन है, तो इसके मल्टीप्लाई ऊपर हो जाएगी, ये बन जाएगा sine theta power two m minus के टू, ठीक है जी। और वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है, कोस स्क्वायर थीटा होता है, कोस स्क्वायर थीटा की पावर लिख सकते हैं इसको हम cos square two n minus के टू थीटा, ठीक है जी। ऐसा काम कर सकते हैं हम। और बाहर हमारे पास क्या है यहाँ पे साइन थीटा कोस थीटा और डी थीटा। अब साइन के power two m minus two है, एक पावर ये है, कोस के power two m two n minus two है, एक ये है, तो इसको आगे फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे। तो i is equal to two time zero से पाई बाई टू साइन की power two m minus two है प्लस वन है तो माइनस के वन थीटा, ठीक है, कोस की पावर टू एन माइनस के वन थीटा डी थीटा, ठीक है जी। इतना काम मेरे पास हो गया। अब यहाँ पे टू मुझे एक्स्ट्रा दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पे टू नहीं है, ठीक है। इस टू का कुछ करते हैं जुगाड़, टू का जुगाड़ करेंगे तो टू को क्या करेंगे हम, उस साइड शिफ्ट कर देंगे। तो i by two is equal to zero से पाई बाई टू साइन की power two m minus one theta cos की power two n minus one theta d theta. अब देखो ध्यान से, ये इंटीग्रल कुछ ऐसा ही दिखाई दे रहा है, जीरो से पाई बाई टू साइन की power two m minus one theta और कोस की power two n minus one theta, और यहाँ पे क्या है, प्योर क्या हुआ है। अगर मैं इस टू एम को पी से रिप्लेस कर दूं, इस टू एन को क्या से रिप्लेस कर दूं, तो मेरे पास सेम ऐसा बन जाएगा। हाँ जी, ठीक है। तो देयरफॉर क्या करूँ यहाँ पे मैं रिप्लेस Two m is equal to p and two n is equal to q. तो देयरफॉर मेरे पास क्या बन जाएगा ये जीरो से पाई बाई टू साइन की power p minus one theta cos की पावर q minus one theta d theta is equal to i by two. हाँ जी, इज इक्वल टू मेरे पास क्या जाएगा, आई बाई टू आ जाएगा, ठीक है। दिस इंप्लॉयज जीरो से पाई बाई टू साइन की power p minus one theta cos की power q minus one theta d theta is equal to one by two. जो आई मेरे पास है, आई मेरे पास क्या लेके चले थे हम, जीरो टू वन एक्स की power m minus one, one minus x power n minus one d x, ठीक है जी। तो यहाँ पर भी तो हम रिप्लेस करेंगे ना, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा, इंटीग्रेशन जीरो टू वन, ये बनेगा एक्स की पावर। अब देखो मैंने यहाँ पे क्या पुट किया, two m is equal to p है, तो एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, पी बाई टू हो जाएगा ना। तो यहाँ पुट कर दूँ p by two minus one, one minus x की पावर क्या बाई टू माइनस वन और डी एक्स। समझ आया ये हमने क्या किया, जस्ट आई को वैल्यू, आई की वैल्यू पुट कर दी, आई की वैल्यू पुट कर दी तो एम की वैल्यू पुट कर दी, एम की वैल्यू कहाँ से आई, यहाँ से आई, m is equal to p upon two, n is equal to q upon two, तो मैंने यहाँ पुट कर दिया। तो ये लेफ्ट हैंड इंटीग्रेशन एग्जिस्ट कब करेगा, तो मैं यहाँ पे इसको इरेज कर देता हूँ। This integral exist if RHS exist. ये इंटीग्रल एग्जिस्ट तब करेगा जब मेरे पास जो आर एच एस है, राइट हैंड साइड है, वो एग्जिस्ट करती हो, ठीक है जी। और आर एच एस एग्जिस्ट कब करेगी, जब मेरे पास जो पी बाई टू होगा, that is p by two greater than zero comma q by two greater than zero. क्योंकि जो ये इंटीग्रल था ये एग्जिस्ट कब करता था, कन्वर्ज कब करता था, जब मेरे पास एम पॉजिटिव हो एन पॉजिटिव हो। तो एम एन के प्लेस पे क्या है, पी बाई टू है, क्यू बाई टू है, तो मेरे पास क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए। अब ये पॉजिटिव है तो दो से मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पे, दो से यहाँ कर दो मल्टीप्लाई, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, that is p greater than zero and q greater than zero, ठीक है जी। हमें ये तो शो करना था, this integral exist if R H S exist. तो मेरे पास ये इंटीग्रल एग्जिस्ट कब कर जाएगा, जब मेरे पास क्या हो जाए, हेंस जीरो से pi by two sine raise to power p minus one theta और कोस रेज टू एक सेकेंड थीटा डी थीटा। मैंने यहाँ पे कुछ चेंज नहीं किया, एक, एक सेकेंड। तो ये इंटीग्रल मेरे पास ये था, तो यहाँ पे मैं एक चीज़ और कर देता हूँ, यहाँ पे मेरे पास थीटा है, थीटा है, यहाँ पे मेरे पास एक्स है, ठीक है।
Replace theta by x, तो जीरो से पाई बाई टू साइन की power p minus one x, cos की पावर क्या minus one x, d x is equal to one by two zero to one x की power p by two minus one, one minus x की पावर क्या by two minus one d x, ठीक है। एक काम वो कर लेना, उसके बाद यहाँ से लिख देना ये, ये वाला पार्ट, ठीक है। ये इंटीग्रल एग्जिस्ट कब करेगा, जब मेरे पास ये क्या हो, एक्स हो, ठीक है जी, यानी p ग्रेटर देन जीरो हो और क्या हो मेरे पास, क्या हो greater than zero, x x d x exist if and only if p greater than zero and क्या हो ग्रेटर देन जीरो, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमारे फोर क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। इसके बाद दो क्वेश्चन और बचते हैं, वो क्वेश्चन करेंगे हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक वीडियो को एंजॉय करो, नीचे कमेंट करके जरूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.